गंडापुर्टा गंडारा गंडापुर्टा गंडारा एक नम्डरी कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो देखे जाने माने गाउं समाज कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विध्या बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विध्या बिनकाम बहता है भई गंडाराम झांड़ाफूर्टा खंगारा था यह दो फुर्टा घंगारा यहीजित रियुक्त हो यह प्रत घंगारा था यहीं जो पिर गया वह हमारे गाओ के एक है जो भी आएगा उसको एक तो कमरा दे देंगे अरे आप उनको यहाँ पूरा नहीं पड़ता तो दूसरों का रखेंगे बात तो रखनी होगी कि रिस्तेदारी का मामला है अब आइसा निगाव आपस भेज दीजिएगा तो फज्यत होगा अरे वह फिल्म में कामकर में आया है गाउं की नौटेंगी का नंबर वन हीरो याहू नहीं जूट काय बोलेंगे हम भगवान कसम खा कहते हैं जो इबाद साबित कर दे कि हम एक दिन भी स्कूल कहते हैं हम उसको सौर उपी नाम में दे देंगे तुम्हारी और मेरी मंदिल एक है हम दोनों मिलकर अपनी किसमत आजमाएंगे आज से तुम हमारे दोस्त और साथी सुभाश घई क्या अरे इसके गाउं में नाटन के दे के एकदम फ्लैट हो गया बोला मुंबय आ जाओ मेरी फिल्म में काम करो मेरे गाउं का है ना जी ना थेड़ा टेड़ा ठर पैसा लेजाओ यरे हैं कि वह बेद स्टम पैसा बाद मेड़े जाए ना वह भर मेरी मेरी अलो पुंजानी साहब है ऑच्छानी कि आ बढ़ने बैठेगा मच्रदानी बैठेगा बोलो क्या बात है वह हमको पन्नाल आल जीने भेजा है जर्नल पन्ना लाल जडनलिस्ट अ यहार का यहार फोन लगा ही रहे थे लेकिन इस तेली फोन का क्या बताव क्या हुआ मेरे साथ में पैसा भड़ो तो भी नहीं चलता नहीं भड़ो तो भी नहीं चलता मैंने बोला काय को बिल बढ़ने का यार का में काम करने के लिए हैं हमारे नाम गंगाराम का भाई का सिंदेश रहीं हम ब्हार इक यार्ड़ो सूथो मुलूब पहले कौन कौन से फिलम में काम किया है आभी तक तो फिलमें काम नहीं मिला है लेकिन बहुत अच्छा अर्थिस्टं पन्ना लाल जिने कहा आप इनकी मद कर सकते हैं पंदालाल जी ने कहा हाँ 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 मदद आज से पांच साल पहले साही तुम किदर था आज से पांच साल पहले मैं प्रोडूसर बना था मैं एक अलाकाडो को चांज भी दिया तुम को भी चांज देता था इसके पहले तुम क्या करता था हम गाउं की नौट उसमें गंगाराम के लिए कोई रोल निका लिए ना, छोटा मोटरोल हो तो मेरे लिए भी अभी तेक दम शुरुआत है, हमको शुरुआ ही से रख लिजे न, हम अपनी एक्टिंग से आपको एक दम खुश कर देंगे और कौन-कोन आर्टिस्ट है? अरे, किस किसको लूँ, डोज आ जाते हैं, समझ मनी याता किसको लूँ, किसको ना लूँ, मैं तो प्रेशान हो गया हूँ अच्छा अच्छा, आप एक काम कीजिए न, आप इनको ले लीजिए, ऐसा आर्टिस्ट आपको दूसरा नहीं मिलेगा, कभी से शुरू करने वाले हैं? फाइनांस मिलते ही शुरू कर दूँगा, तुम थोड़ासा फाइनांस का बंदू बस कर दो, एक बार फिल्म का मोहड़त हो जाए, पेपर में पबलिसिटी आ जाए, तो फाइनांस अड़ दोड़े अपने ओफिस तक आ जाएंगे, समझे, मुझे गलबूदिया? इस सम्मी कितना पैसे लग जाएगा? अरे कितने भी लगेंगे, हम कहां से लाएंगे? ये भी वही निकला, सारा नाटक मुर्गा फसाने के लिए था तब का फिल्म काम करने के लिए पैसा भी दिया जाता है? अरे नहीं दोस्त, ये टटपुंचे प्रोडिसर था, वो पन्नलार जे नहीं कहा था, कि ये फिल्म में पैसा डुबा कर बैठा है, अब दूसरों की डुबाने में लगा हुआ है कोशित हम बहुत किये दोस्त, अब का करिएगा, रास्ता ही नहीं मिल ला है अरे मिलेगा दोस्त, हम दिलवाएंगे, अभी तो कोशित की शुरुवात है, कुछ तो फिल्मी जानकारी मिल गई, आगे और मिलेगी तब कहां जाए जाए, जाएंगे किसी और के पास, तक कर तो मारना है पड़ेगा, चलो बुठो, बैठने से काम नहीं चलेगा, कभी ने कभी इसके लिए कि दिवार तोड़ेंगे और अंदर गुषेंगे चलो, हाँ, ठारिये न हिम्मद, बिसारिये न राम को, अब फिर से जोल लगाई और जीद ये अपने काम को, हाँ, चलो मुना भाई के पास, चलो गंगा के तीरे तीरे, बापु चले धीरे धीरे, नमस्ते मुना भाई राम प्यारे न, आहँ, बैट, बहुत दिनों के बाद देखा, ये कौन है, बैट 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 ये मेरे मुसरे भाई गंगा राम, गाउं से आये हैं, वाह, राम प्यारे, गंगा राम, दोनों तरफ राम, बीज में प्यारी गंगा अच्छा ये बता आज मुन्ना भाई कैसे याद आया वो क्या है मुन्ना भाई कभी कभी आना मंगता है जास्ती दिनों के बाद देखेगा तो तुम्हारी शकल भी नहीं याद आएगे है न हाँ वो तो ठीक है पर अच्छा अभी क्या कर रहा है तो पढ़ाई चालू है न खैरा तो कोई परिच्छा वरिच्छा दिया है आसमा सुआ की नहीं नहीं मैं फेल हो गया कोई बात नहीं घबराने की कोई बात नहीं हम इसी सब धंजट से कभी स्कूल गये ही नहीं अच्छे ये बता कैसे फेल हो गया है फेल नहीं हुआ है मुन्हा भाई इम्तिहां दिय नतीजह नहीं आया है आरे तो ऐसा बोलनेगा ना अच्छा ये बाई साब जब से आया है कुछ बोला नहीं आप ही बोल रहे थे तो ये क्या बोलेंगे इसे कहते हैं तहजीद गाउं से आया है ना इसलिए तहजीद मालूम है इधर भंबाई के लोग कुछ भी नहीं सीखा बोल क्या मालूम करने का वो हमें एक बाद बताईए ये फिलम में काम कैसे मिलता है क्या काम यहां ज़ाड़ु वाले से ले करके डारेक्टर तब बहुत काम है बोलो क्या काम चाहिए एक्टर बनना है एक्टर शाहिद कुछ गलत सुन दिया नहीं नहीं ठीकी सुना है भाई साब को एक्टर ही बनना है देखो भाईया फिलम में चार किसिन की एक्टिंग होती है पहला होता है हीरो नायक तुम हीरो बन नहीं सकते उधर नवटंकी के तो हम हीरो ही है सुल्तान अडाकू ओहो व तुम बन नहीं सकते तुम्हारा साइज चिंटू विलन का साइज मालूम है अमरीश पूरी छे फीट तीसरा है कमेडियन हाहाहाहा हसाने वाला अलूत हम बच्पन से जवता है एक्ष्टा एक्टर जालूदार जमादार हवालदार सिपेसालार अरे हम तो हम भी हीरो बनने जाये थे दस साल हो गया हमें तीसरे दर्जे में ही लतक रहें लेकिन हमें तजुरुब्ह है मेरी जान पहचानका एक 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 स्कूल है घबराउमध तुम्हें काम जरूर मिलेगा मिलेगा जरूर मिलेगा चलो एक्टिंग इस्कूल में भरती हो जाओ वहाँ से बहुत इश्टार निकले हैं फीस नहीं नहीं मुना भाई ये तो मंजेव के कलाकार है नौटंकी का बाश्चा अरे हम तो कितने लोगों के एक्टिंग सिखा दिये कहीं तो आपको भी सिखा दे क्या एक बात बताए तो आप कौन सा एक्टिंग स्कूल में पढ़े हैं हाहा जब हम मुंबई आए तो आइक्टिंग स्कूल उल कुछ भी नहीं था ये तो सब बाद में खुला है अरे तो बाद में भरती होना था अरे तब तक तो आपन सब सीख गया था काय को बरती होने क और उदर भरती होने के लिए पढ़ाई लिकाई जरूरी है अपन साला ठेहरे अंगुठा चाप हाहा अंगुठा चलो यार अहां ले आए चले आया एक्टर बनने है गंगा के तीरे तीरे वाह अरे दोस्त तुमने तुसका कजरा कर दिया वो तो अपने आपको दिलिपकुमार समझता है कह रहा था दस साल से कोसिस कर रहा है कई असद नहीं कहम को भी दस साल लग जाएंगे आगिस हम भी नहीं दोस्त मुनना भाई नौटकी के बाशन थोड़ी है चलो पान खाके तब यह थरी करते हैं ऐसा करते दो चाटो खाए लेता हमें सब्सक्राइब भर हो जाते हैं पंडी जी दो पान लगाई है आप यह लगाई के बाबू हाँ पान खाओगे ना अरे काई नहीं हाई प्यारे अरे आप उनके गैरेज पे पहचान वाला आया था वो भी वहीं पे काम करता है सुभाज गई के यहां क्या किदर उसको हम गंगाराम का नाम बताया पर उसको तो फिल्म डिपार्मेंट का कुछ मालूम ही नहीं वो तो वीडियो में काम करता है वैसे इन साब का सुभाज गए गया शुटिंग कप से है अभी टाइम है जब होगा ना बताएंगा आच्छा चलो चलो कहा यहीं चलो आरे यह यह पांत तो लेकर जाओ का है यह फिल्म शूटिंग की का बात कर रहा था अरे कुछ नहीं ऐसे मजा करता रहता है तब कहां चला जाए कहीं भी लेकि दूसरे मुर्णा भाई के पास नहीं जाना यह काम करते हैं मैं अपने गुरू के पास ले चलता हूं उसकी राहे लेते कौन गुरू साधना दीदी चलो इधर तो आप नो टंकी के बाश्या है इसलिए फिल्मों में हीरो बनने आये हैं देखिए का है कि एक दम हीरो ताम बन नहीं सकते लेकिन लेकिन थोड़ा थोड़ा हीरो दीदी सेट रोल भी चलेगा यह का होता जी छोटा मोटा रोल मैं अगर इरादा पक्का हो और कोशिश पूरी हो तो काम जरूर मिलेगा और कोशिश करने में तो कौनों कसर नहीं छोड़ेंगे हैं कोशिश में कोई कमी नहीं होगी ऐसा बोलो मिलन नहीं देखिए क्या लो तुम तो अभी से पढ़ाने लागे दीदी फिल्मों में काम करना ह तो सही बोलना तो सीकना ही पड़ेगा ना अब साथने जैसा है कि गाहों में जैसे चलती थी वैसे निव जाती थी यहां कर पता लगा ना कि नदी नदी है उस समंदर समंदर अब लोग जैसा रास्ता बताएंगे वैसे रास्ते पर चल देंगे कि अपका बोलने का ये खास अंदाज भी बड़ा अच्छा है इसमें अपने मिट्टी के सुगंध आती है कि जितना कांधा आपना मजबूत बनाएंगे उतना ही ज्यादा वजन उठा पाएंगे काहें नहीं डटके मेहनद करेंगे कि मेहनद ही नहीं मेहनद तो गधा भी करता है मेहनद के साथ साथ तुड़ी अकल की भी जरूरत पड़ती है तभी जिन्दगी में तरक्की मिलती है और तरक्की के लिए पढ़ाई- Doctor फ़्रूरी है पढ़ाई- लिए। हर सभी हर कदम पे काम आती है और आप ने तो असली समान जुटाया ही नहीं और निकल पड़े लंबे सफर पर अरे आगई जमना चल जल्दी से जड़ा चाय बना के लिया तू खैर छोड़ो जो हुआ से हुआ आगे क्या सोच रहे हो आगे हम का सोचेंग आप भी बताईए गंगा राम का राम प्यारे आपके गाउंवाले है अराम प्यारा मेरा मुझ बोला भाई है इसलिए आप हमारे एक मीसे आपरサौत तो हम जरूर राम प्यारे के साथ हैं देखा दोस्त इसलिए साध्रा दीदी को मैं गुरु मानता हूं अब दीदी भी तुमारे साथ है अरे इसका मतलब एक से भले दो दो से भले चार हमरे हिम्मद तो बहुत बढ़ गया राम मिलन भाया तो हमको उल्टा सीधा कहकर डुबो करनी हूं और जो बच्चे पढ़ाई नहीं करते उन्हें मुर्गा भी बनाती हूं या तो बेंच पर खड़ा कर देती हूं खेर छोड़ो आज ये जिस बड़े बच्चे का नाम दर्ज कराने आया है एक तो उसे पढ़ाई करनी ही करनी है और अगर जरा भी लापरवाही की तो उसे भी सर्जा मिलेगी बोलो मंजूर है मंजूर सब कुछ मंजूर जो आप कहेंगी सब मंजूर है दीदी गंगा राम क्या इस उम्र में पढ़ाई शुरू कर सकते हैं अरे भाई जहां जागे वहीं सवेरा उम्र की बंदेश तो सरकारी नौकरी में होती है पढ़ाई शुरू करने के लिए नहीं काली दास ने भी बड़े उम्र में पढ़ाई शुरू की थी और महा कवी काली दास बन गये थे अरे तब तम तैयार हैं लेकिन यह तो नहीं सोच रहे कि मास्टर नी पीछे ही पढ़ गई उन कह सोचेंगे जब आप हमारे भलाई का सोच रहे है तब हम आपके बारे में से काल सोचेंगे लेकिन एक बार जहन लीजिए कि एक बार जो चीज हम सोच लेता है उसको करके छोड़ता है तब तो बंबई जिस काम से आये हो वो जरूर पूरा होगा दोस्त तुम अपनी मंदिल पाने की जंग शूर करो तुम्हारे लिए मैं अ भूमने फीरने तो आज गाउं गाउं में हो गया है पहले तो आदमी रोजी रोटी की मजबूरी में गाउं छोड़ते थे लेकिन आज कल अरे आज कल देखो तो फिलम में हीरो बनने के लिए भाग के आ जाते हैं अरे तो यह भी तो एक जरिया है ना पैसे कमाने का जिसको में लेको जोन काम करना चाहें काम करें अरे पहले घूटपो देखना चाहिए कि नहीं अरे आदमी जिस लायक होगा वह ना कामम मिलेगा उसको कहां गाउं की नो तंक जामें कीनो का मिल सकता है का अब अभी सब हमने जानते हां अब आप तो खुद फिल्म देख से नहीं है नहीं हम को दिखाते हैं तो हम किया जाने फिल्म में गदहा गरता है या घोड़ा अब बुड़ः कहुत ही काहल में फिल्म देख कए कहा करोगी तक जवानी में दिखा अठाव 건 अब आपको बुढ़ाव बनने का सौक है तब भले बनिए हमको बुढ़िया मत बोलिए हमरे बाल अभी तक पक्षण नहीं है हाँ जब बिटवा जवान हो जाते ना तो महतारी तो अपने अप बुढ़िया हो जाते नहीं होगी जी जब बेटा बहु लेके आएगा न तब भले ही बोलिएगा बुढ़िया अपने बिटवा को समझाओ कि कोनो धंक का लाइन पकड़े और कमाना सुरू करे तभी न लुगाई लाइगा कि बापे के कमाई में उसको भी खिलाएगा अब सब काम अपने समय पर ही न होंगे पढ़ाई तो करी रहा है न कोई लाइन पकड़े ही लेगा अरे हमका तो डर लागत है कि गंगा राम के संगत में कहीं एकरे दिमाग में फिलम न बुच जाए बिकार का बात जाता हैं लेकिन जवान लड़का लोगन के जितनी जल्दी फिलिम जासर करता है न उतना जिनगी भर का पढ़ाई असर नहीं करता अरे तो लड़का सयाना हो गया इसका मतलब यह तो नहीं न कि उसे गाई बकरी की तरह रस्ती से खीच का बान के रखे अब घूमने दीजे लड़का लोग महतारी के दुलार में बिगड़ जाते हैं पर एक उम्मर के बाद बच्चा लोगों पर नजर रखना बहुत जरूरी होता है ठीक है रखिये नजर पर एक बात ध्यान से सून लीजिए गा गंगा भाया की संगत में वो दोई-चार बातें अच्छी ही सिखे बिगड़ेगा नहीं और ओके सामने इसे बातें मत कीजिएगा आपके दिमाग कानों वहरो साना बले तुम अपने गंगारान की बहुत तारीव करो पर हम उसके पगलापन को नहीं मानें नहीं अपनी बिटवा को पगलाये देंगे कि जाओ दिमाग ना चाटो हाओ कि यहीं कहत ना हाँ चलो ए किसको मिलना है वह अंदर जाने भाई अरे पर किसको मिलना है वह प्रोडूजुसर को प्रोडूजुसर तो बहुत हैं नाम या है नाम नाम तो नाम तो और हम और जल्दी बोलो मेरा टाइम खोटी मत करो किसको मिश अनल से वो तुर tbsp के अरे इन कें तो को है ng use of data producer को मिम लाए अरिबया एधम का पूरसे है उमारा प्रोडूसर से मिलना है जाने दिए अरे चलो बार बहुत आए तुम्हार जैसे प्रोडूसर से मिलने वाले चलो बार चलो बड़े आए पिक्चर में काम करने वाले चलो बार अरे कब तक अंदर घुशने नहीं देगा एक दिन हम भी गाड़ियों बैठकर उसी तर अंदर जाएंगे और यह सेली तुमारे का देखना क्या हुँ बैए अरे कुछ नहीं shooting देखना है क्या है हज़ अपन दर्बान को बोलेगा वो तुमको अंदर जाने देगा ठ्लैख अपना रेट पिचेत्तर रुपया है एक चलो बई जाओ पर आदा घंटे से जस्ती नहीं ठाहरने का एक बाजू में खड़े हो के देखने का और सुनो देखने के बाद आपस जल्दी आने का ठीक है चलो चल आदा वाल दिला कर जल्दी मुझे चमा करो मैं इस जमाने में पाइदा होने वाले सर्वस एक्टवेक्ति का खंडर मात रहो दिक्कार है मुझे पर सॉरी सॉरी सर वन मोर सर एक बार तेक टो कैमेरा उपर लो साउन्द ऐसा होता है फिल्म को फूटी रहे चुपचाप देखो कलाकार कौन है हम कभी देखे नहीं है मुझे नहीं पता अरे बापरे कितना बड़ा कैमरा है बड़ा फोटो आता होगा तब इना परदा पी इतना बड़ा दिखाई देता है ऐसा नहीं होता है फोटो हम अतकार हो आप आप पहली बार दीखे हम भी दोस्त देखना एक दिन हम भी केमरा के सामने आ जाएंगे तो का यहां तक तो पहुंची गए एक दिन केमरे की सामने पहुंच जाएंगे चलो फ्रेम का आजी आरे जहां का फोटो आता है उसी को फ्रेम कहते होंगे यह घृ कि दिन में सब कुछ कैसे समझोगे चुप-चाब देखो कि एक ही बात को का बार-बार दोर आ रहा है अरे जब तक ठीक नहीं होता है तब तक बार-बार बोलना पड़ता है हुआ है सब्सक्राइब कर देख लिए अब लेंजब्रेक हो गया चलिए चलो यार तुमको तो हम अरे आओ प्यारे भाईया आओ कहां घुमाल आए इनको शूटिंग दिखाने ले गए थे शूटिंग दिखाने अरे बंबाई में भाईया जो पहली बार आवा था ना ओका श अरे भाईया जाने तो कौनों बात नहीं हीरो हीरो इन तो देख लियो नहीं अब समझ लेव तुम्रा बंबाई आना सुवारा चोगवा हमको भी भाईया बहुत लोग काते हैं चलो पंडी जी फिल्म की शूटिंग देखाओ लेकिन का करें ये पान की दुकान से पुर्च पिचले आते हैं लेकिन भाईया हम कोई बड़े आजवी को नहीं जानते हैं लागा थे फिल्म की शूटिंग देखने की बड़ी साख है आप ये गाउं से फिल्म में काम करने के लिए हैं गाउं में नौटंगी का नंबर वन हीरो अरे भाईया वा तुम तो हमरा बत्पन अरे अभी तो कोशिस चल रहा है अरे भाईया कोशिस शोशिस से काम मिलने वाला नहीं है यहाँ पउववा इपउवा का होता है जी अरे बंबया जबान है किसी डारेक्टर पोटूसर के पहर भी करो खाली हाँ समझ में डालने से मोटी नहीं मिलने वाला बाबुजी हाँ दिन भर क्या किया जरूर यूँ भटकते रहे होगे हाँ दीदी कितनी जगा गए किसी ने भी गास नहीं डाली ये फिल्म वाले भी अजीब लोग है अरे बेवकूफ जो तुम्हारे लिए अंजान है वो क्यों गास डालने लगा तुम्हारा तरीका ही गलत है कोई भी काम करना चाहिए अब आप भी बताएए कि का किया जाया और कैसे किया जाए बताती हूं कहां कहा हां गये थे मुन्णा भाई से शुरू किया था दीदी हारा हुआ सिपाही दूसरे को क्या लड़ना सिखाएगा क्या बोला मुन्ना बतावनों दोस्त क्या बोला वो कामचोर मुन्ना जिसके पास काम ही नहीं है वो कामचोर कैसे होगा खैर छोड़ो उसको अपने काम की बात करो गंगा राम एक बात इमानदारी से बताईए आप फ आधना जी का सवाल तो बहुत कठीन हैं, लेकिन हम जवाब ज़रूर देंगे। ये बताइए कि ऐसा कौँ सा काम है जिसका इंतजार किया जा सकता है। दरसल समय किसी का इंतजार नहीं करता, इसलिए हमें भी किसी का इंतजार नहीं करना चाहिए। आप दोनों काम आगे पीछे शुरू कर सकते हैं। दोस्त अच्छी सलाह है, फिल्म के लिए कोशिश जारी रहेगी और उसी में से कुछ समय निकालकर पढ़ाई भी करनी है। जी नहीं, पढ़ाई से ही कुछ समय निकालकर फिल्म के लिए कोशिश जारी रखनी है। पहले नीव या पहले इमारत। पहले नीव देखिए साधना जी माता सरसती ने आमको आपके पास भेजा है हम आपकी बात कभी नहीं टालेंगे ओह दीदी तुम महान हो दोस्त तुम्हारा काम बन गया लेकिन दीदी एक समस्या है आप क्या समस्या है यह सब लंबा चक्कर है बहुत टैम लएगा और मेरे ब करको धाये चलने को कहे शान से नकल जाना और सीरे यहां चले आना सब बंदोबस्त हो जाएगा सत्वी आप लोगों को परेशानी तो नहीं हो मिल गई तो हमने तो भागी खुल गए अब जहां उन काम हम करने आए हैं वह करके ही छोड़ेंगे हम कहे रहे थे ना कि उन्हों टंकी बाज के संगत करने से रोको उसको वह भी लफंगा हो गया उखरे साथ अर म्या ओता अरे तह आहीं न कहे था है कि बंबई घुमाला आओ अब गया है घुमने अरे और आदमी दिन में घुमता है कि रात में आदमी थोड़ी घुम सकता है अरे तो घबराते काहły हैं बाकी एक आकल घुमेंगे है is कि यह तना देर कहां लग गया रहे गेट वे हैंगिंग गार्टन जूचो पाटी सब घुमा दिये गाउं में जाके सब को बताएंगे क्यों अरु नहीं तो का बताएंगे ना कि प्यारे भाईयम का पूरा पंबई घुमा दिये ठीक है ठीक है बाकी का भी घुम लेना अरे य तो गंगारा समंदर देखने की चीज है नहाने की नहीं है हम तुम्हें टिकेट के लिए बोल दिये हैं वापस नहीं जाना है का अरे आप हमको भगानी की काहीं सोचते रहते हैं आपको कौन काम आए नहीं सोचे अभी तक कि तुम्हें दिमाग से फिलिम का भूत नहीं उत है ठीक है हाँ हाँ भूक लगे चलो अब बाप रे बाप आते ही बोमा बोम शुरू लेकिन हमारा चाल भी काम कर गया है पर एक बात बता हो कि जो हम जूट बोलें उसका पाप तो नहीं लगे ना यहां अरे दोस्त जिस जूट से किसी का नुक्सा ना हो और फाइदा हो उस नहीं आया तो तुम क्या समझोगी बाबुजी एक बाद बताईए अब कहुं से दल में हैं राम भिलन भाईया कि दल में या हमारे दल में अब तक तो तुमने इस दल में हूं अब बताव का बात है अमा बाबुजी का घुसा ठंडा करने के लिए थोड़ा सा जूट बोल और शुट अहीं है रहे हैँ अब तुम लोग उनको का हिक एतना बुरा समझते हो हैं अब फिकर करते हैं इस दिए नहीं गुसा होते हैं अब गुसा होते तो बिलट परे बढ़ जाता है उनका पाद जी हम लोग सजमुठ बेयाकल हैं जो अपना ही सोचते रहते हैं और किस रहते हैं वो सिर्फ इसलिए तुम फिल्म में काम करने आये हो फिर भी बाबुजी को इतना कड़क हो के नहीं बोलना चाहिए था यह वाप किसी कायद करता हैं हां गंगा भाया वह शर्ब जुबान के कड़क है दिल के बहुत अच्छे है वह उनकी बातों का बुरा मत मानना भाया अरे नहीं भाजी हम किसी कोई बात का बुरा नहीं मानते हैं आप बेफिकर रही है गंगापुर्टा गंगारा गंगापुर्टा गंगारा एक नंबरी कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो देखे जाने माने गाउं समाज कितना भी हो जाए ना बने नहीं विट्या बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विट्या बिनकाम कहता हे वै गंगाराम गंगापुर्टा गंगारा गंगापुर्का गंधारा गंगापुर्का गंधारा